चलिए तो दोस्तों हम देखते हैं MP स्पेसल का वारवा पार्ट इसमें देखेंगे हम किरसी फरेदिस और पसू धन MP से संबन देते हैं पूरा आपको बताते हैं MP में कुरू किरसी भूमी है 49 परसेंट इसमें से 43 परसेंट पर एक फसली की जाती है MP में किरसी जोतों का छित फल है 154 लाग हेक्टर MP में अन्ना पूर्ण योजना अंतर के 2015-16 में चलाई गई थी किरसों को किसकों को लावानवित करने के लिए अंगला है मारा नेशनल मिसन ऑन आईल से एंड वाईल पॉप योजना 2014-15 में की गई थी ये किया ही थी तिलैन फसलों में उत्पादन उत्पादक तब में बढ़ाने के लिए ठीक अंगली एक की गई थी मौसम आदा रित फसल भीमा योजना 2013-14 में इस रूं की गई थी मौसम में जो भी फसल वरबाद हुई थी उसका भुकतान करने के लिए लाप देने के लिए कृस्कों को किसानों को टिए राष्टिय उत्ध्यान की मिसंग जो 2005-2006 में चलाए गई थी एक क्रिसी मंत्याला द्वारा चलाए गई थी भारसरकार उत्ध्यान की को बढ़ावल देने के लिए उस्दिय पादक मिसंग दोजार आठ नो में चलाए गई थी जन नेजी वागीदारी योजना एक कंपोजिश्ट लोजिस्टिक हब पावर खेड़ा होसंगाबाद में चलाए गई थी राष्टिय क्रिसी वाजार योजना चलाए गई थी जिसनके तहत करौन मंडी स्थाबित की गई थी 14 फरवडी 2016 में इसके तरह मंडीयां खुली गई थी आपको बताने मंद्यपदेश खाद्यान उत्पादर में चोथरे नंबर पर है और स्वयावीन चना अलसी दलहन अफीन में फर्ष्ट नंबर पर हैंपी और स्वयावीन का उत्पादन पराव में हुए था देवास जले से हुए था और आपको बताने ज्वारत लेन अरेर में फर्ष्ट नंबर पर एंपी है एक विपुल उत्पादन कायकरम चलाए गया था कृसी उपज में विद्धी करने के लिए सुरजदारा योजना चलाई गी थी एष्टी किसानों की आर्थिक स्थिति सुदारने के लिए किर्सान परि था कि जो अद्यक्ष होते है वो जलापन चयत अद्यक्ष झारत बनाया जाता है आपको पता है कि खन्रभा और खरगोन को सफ़े शवना भी बोला जाता है सुयावियन का जो सरवादिक उत्पादन होता है वो जन में होता है उमरिया उकटनी जिली को छोड़के MP के सभी जिलों में सुयावियन का उत्पादन होता है वो गन्ना जो हमारा गन्ना होता है निवार छेत में होता है MP में सहकारी च्छित का स्वयाविन कार खाना है सेवनी में, सहकारी उसे बुला जाता है जैसे किसी समूवी दिवारा खोला जाता है कोई भी कार खाना सुया विश्किट सहयंद बोपाल में, राष्टी है सुया विश्किट सहयंद बोपाल में, राष्टी है सुया विश्किट अनुसंधान इंदोर में, देश की पिथम जैविक खाद दिकाई इंदोर में, आउसिष्ट से जैविक खाद सहयंद ग्वालियर में, सहकारी छेत का केट नासक सयंत रखनी में महिला किसानों के पिसीख छण एवजना के लिए डेन्मार्क सरकार की सहाथा से चलाई गई थी किरसी बिभाग का नाम किसान कलने आड़े वं तता किरसी बिभाग कल दिया गया MP में सबसे बड़ा स्वयावीन सयंत है उजन में थ्रष्ट परिवजना 1989 में चलाई गई थी सूखेश की स्थिती में सहाथा करने के लिए किसानों की यह चलाई गई थी चावल गयों आरहर कुछसत इसके तहर सत्पिती सत्थ लाब दिया गया थी गयों में MP में कुल भारत के फु का जंदार गोला जाता है मालवा के पठार का अफीम यहार आपिम की कि खेती होती मन्द सोनन आ नीमच में ओ गांज्या की खेती होती खंडगा बा बुरानपूरमें चिक्ज़न सबसे जादार होता है ग्वालिय में मुरे है ओनमी अरा गुतु व्यक्तॉब्र, नमबर में वुई जाती है, मार्च अपेल में काटी जाती है, आपको बता दें कि सरवादिक कृषी जोट मद्फिदेश में हल्दा में है, और नियुनतम कृषी जोट है जो कटनी नीमच में है, सरवाधिक सुध्यकिरसी भूमी है उजजन में नियुनितम सुध्यकिरसी भूमी है मंदला में सरवाधिक चिदफल स्वयवीन बोया जाता है मतरतिस में दूसरे नम्बर पे गेंगों बोया जाता है चित पलबर राष्टी ये दलेन विकाल स्योजना MP में चलाई गी थी 1998 निंड्यानवे में दलेन को बढ़ावा देने के लिए अंगलिया स्स स्योजन प्रिदेश क्रिसी जलवाई 11 प्रिदेशों में बाटा गया MP में यमू चनाव सबसे बड़ा सस्पिदेश है ये पूरी मालवा मुंदिलकन्द में मद्दपिदेश में मंडी अधिनियम आया था 1960 में मद्दपिदेश के क्रिसी शेत देखते हैं क्रिसी विभाग को क्रिसी विभाग ने 5 चित्रों में बाटा आया पहली हमारी पस्चिम में काली मिट्टी का मालवा पिदेश ये मंद्दपिदेश नीमच रतलां धार देवास उज्जन साजापूर इंदोर जाबुगा बड़वानी हर्दा खंडवा खरगोन आते हैं इस छेत में इसमें ज्वार कपास की केती की जाती है दूसरा है में उत्तर में उज्जवार गेहूं का पिदेश ये मुरेना सेवपूर परिंडग्वालियर दतिया सिवप्री गुना चतरपूर टीकंगर छिदवाड़ा बैदूल में पहला हुए इस छेत तीसरा है मद्द गेहूं का पिदेश ये भुपाद, सेवर, असंगाबाद, नरसिंपूर, रहसेन, बिदीशा, सागर, दमूर इस चित में सामेल है अंगला चोतरा है मारा चावल गेहूं का पिदेश ये पन्ना सतना खटनी उमरिया जवलपूर सेवनी में पहला हुए है संपून, पूर्भी, मद्द पिदेश, चावल का प्रदेशी बूला जाता है इसे रीवा, सीधी, सैडोर, डेणोरी, मंदला, बाला गाट अब फसलों के यादार पर बूल दें तो इसे साथ चित्रों में बाटा गया है MP में, क्रिशिव पहला है जवार का चित, गुना सिवपुरी, सिवपूर, पश्चमी, मुरेना दूसरा गया हूँ बाजवार का चित, बगेल खंड मालवा के पठार का मदबा, भेंड मुरेना गौलीर तीसरा है जो कपास बागया हूँ का चित, उज्जेन, मंदसोन, साज्यापूर, राजगर, देवास, सिवर, जिलिस में साविले फसलों के आधार पर चोत्रा है हमारा जो कपास का चित है, पश्चमी, मत्पदी, स्खंडवा, खरगोन, बढ़वानी, दार, अतलाम, जाबूआ पाचवा, चावल वा कपास चित, खंडवा, चावल कपास चित है, इसमें सिवनी चित बाड़ा बैतूल है, सामें लास्ट है जो साथवा है, चावल का चित, भगिल खंड का चित, सेडोल, मंदला वाला अगाट, सिवनी सिधी, जवलपूदू मौसम के आधार पर, तीन आधार पर फिसल को पाट अगया, किसी चित को, रभी, इसके ताइद गेंज, चना, मटर, राई, सरसों, अलसी, मसूर आते हैं खरीब है जो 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 चावल, सोयवीन, कपास, गन्ना, मुंफली, तिल, तुगर, जवार, मक्का, सूर, मुंपी, आधी फसलें आती हैं खरीब फसल के लिए जायद है जो खीरा, कक्री, तरबोज, खरबोज, लोकी, कद्दू, इसके ताइद फसलें होगाई जाती हैं अब बात करते हैं उपेप के आधार पर किसी छेत्तों को बाटा गया है दो में दो बागो में ब्यापारिक फसल कपास, गन्ना, तमाकू, तमाकू, के बद अफीम, पट्सन, अलसी, तिल, सोयवीन, खाद्यान के आधार पर, खाद्यान दूसरा उपेप के आधार पर किरसी की जलवाई एवं भागोलिक दसाएं देख लेते हैं किरसी कौनसी फसल को कितनी वर्सा चाहिए होती है, किस तना ताबमान, कौन से मिट्टी ये भी देखते है, गयहू है जो इसके लिए वर्सा होनी चाहिए 75-100 cm और ताबमान होना चाहिए 15-25 cm ग्रेट इसके कहारी मिट्टी होनी चाहिए दूसरा चावल है इसके लिए 175-200 cm और तामान होना चाहिए, दौमट, दल-दली, चिक्नी मिट्टी इसके लिए रमोख होना, चना है जो इसके लिए 100-200 cm और वर्सा, 20-26 cm तामान काली मिट्टी में जलबर में होता है, कपास के लिए 60-100 cm और 20-25 cm ताबमान काली जलून मिट्टी में उतफादन इसका होता है तुगर है जे 100-200 cm बरसा होना चाहिए 20-26 cm ताबमान चिकनी दोमट मिट्टी में इसका ज्वार है अंगला इसमें 75-100 cm बरसा 15-26 cm ताबमान दोमट कशारी मिट्टी गन्डा है जे 100-200 cm बरसा होना चाहिए इसके लिए 15-24 cm ताबमान हलकी दोमट मिट्टी में इसकी चिति की जाती है आपको बता दे हैं रकवा और पादन के सबसे देख लिएते हैं कौन सी किरसी के छेतरों में कौन से जले पत्थम नंबर के हैं अधिक्तम और निवनतम ठीक दोनों देख लिए आपको द्धान की फसल की बाता है तो अधिक्तम द्धान होती है रकवा के आधार पर इस तरह पे उत्पादन के आधार पर रकवा के आधार पर द्धान है पहले अधिक्तम होती है बालागाट सिवनी मंदला में और निवनतम होती है इंदोर नीमच साजापूर में उथपादन के यादार पर धामन होती है बालागाट में सबसे जानदर फिर सिवनी मंदला में और निवनतम होती है इंदोर नीमच साजापूर में ग्यों देख लेते हैं, ग्यों रखवा की आदार पर अधिक्तम होती है, होसंगाबाद, विदीशा, सियूर में, बुरहानपुर, बालागाट, सहडूल में नियुनतम होती है गोश्तपदन की यहादारपर होशंग अधितं होता है हो शंगाबाद में वीधिती साहर में नियुधूङन्धतम होता है अनुख पूर्हण पूर्व अनुख पूर्हणकुम्च को मक्का की देख ले давно एडह जोकिती है मैं societोच और जोग double और उत्पादन देख लिए थे मक्का का अधिक्तम होता है जाबगयर अतलाम चिदवारा में और नियूनतम होता है मुरेना बेंड गवालियर में शुयावी ने जो रखवाक यदर चे सागर दूगे हैं देखना अो अधिकंत मुएक जाता है हं सेः रोली उद्ध बखालागाट में निम्तम हो अधिकंद दिखते हैं हैं अधिकंद देखें तो विट जैन साजापूर चे सागर में उता है और Niwnetam Singshan तो मुरेयना बैंड मंदुसोय में अधिक्तम और निनतम खरगोन और राय स्हें हुसंगवाद तो कपास में अधिकतम रखगोन धार खंडवा और निनतम नीम चुच्चें शिवपूर उत्पादन में देखते हैं तो का पास तो खरगोन, धार, खंडवाय, अधिक्तम और नियुनता में नीमच, उच्चे, शेववट गन्ना देख लेते हैं तो गन्ना रखवा की आदार पर नियुनता में नियुनता में नियुनता में नियुनता में नियुनता में धार, खंडवाय, अधिक्तम और नियुनता में धार, खंडवाय, अधिक्तम और नियुनता में धार, खंडवाय, अधिक्तम और नियुनता में अधरक की बात करें तो अधिक्तम रखवा की आदार पर चिदवारा खंडवा टीकमगर में नियुनतम में सिवपुरी गुना असुग नंगर ओधपादन की आदार पर अधरक तो खंडवा चिदवारा टीकमगर शिवपुरी गुना असुग नियुनतम है ये उपर वाले के लेंसन की बात पर रक्वा की आदर पर अथिक्तम होता है हुथिक्तम होता है रत-रован अचें में धित्या जुन अवहनलों, दिनोरी बुर्हानपोर में रखवा क्यादर पर इंदर देवास ऍाजयापूर में सबसेरी, निउंगतम नीमच बढ़वानी जाबुआ. और उत्पादन में अलू, इंदर देवास छिदवादा में सरवादिक, और नीमच दिन्डोरी बढ़वानी में निउंगतम. सकरकंद की बात करें तो यह अधिकतम होता है यह रगवा किया दर पर दमोर टीकंगड चतरपुर और नियुनतम है भोपाल नीमच बेंद और उत्पादन में सकरकंद टीकंगड होसंगबाद चतरपुर बोपाल अधिकतम होता है टीकंगड होसंगबाद चतरपुर में प्याज खंडवा साग में अरथ श्तरवादिक एक और नियूदतमे ग्वालियर शिरफ़ धतिया क्रिसी से संब्ढदें पिरमुख कुछ संस्थां युण किन्यत दीखती हैं तो राश्टिय द्धन अनुसंदान बढवानी में आपको बताएं सेल्चित जैविक खाथ सरयंद भोपाल में गन्ना अनुसंदान बोरहान नर्सिंगपुर में किरसी का अंतराष्टी रिसेर्च सेंटर अमलाह सिवर में मध्विदेश गयमु अनुसंदार पवार खेड़ा होसंगावाल में कपास अनुसंदान खरगोन में किरसी अभियांत की अनुसंदान भोपाल में किरसी अभियांत की महाविद्य अले जवालपूर में द्यान की महाविद्य अले मंदसोर में येसिया का सबसे बड़ा सोयवीन सेयंद उज्जन में पिदेश का सक पहला सेलचित जैविट खाद सेयंद बोपाल में मवेसियों का चारा बनाने का सेयंद धार में भारत की पित्थम जैविट खेती इकाई इंदोर में या इंडियन इंस्टिट्टीट ओफ सोईल साइन से बोपाल में जवा हल जवाहल लाल नेहरो किसीब इस बिद्ध्याल ए जवालपूर मं उनीस सिचर चॉफन कुल अन्तशाटी मग्या मक्का घंउं अनुसंदार खमरिया जवालपूर में डेरीश केंद परिया्ट जवालपूर में राष्टिये अंगूर अनुसंदान रतलाम में, राष्टिये सुयावीन अनुसंदान इंदोर में 1923 में खुला, दलहन अनुसंदान अमला सिवर में, राष्टिये खरपतबार बिग्यान अनुसंदान जवलपुर में, पसु पालन MP में देख लिए दे, कुट पालन की देख तो गौ बहेंस है 109.8 लाक और पसुधन नो कुल पसुधन देखते हैं तो 3.63 करोड और कुकोट और बतक देखते हैं तो 119.5 लाक और बेडां की बात करें तो 3.909 लाक और बकरे-बकरियां देख लेते हैं तो 80.14 लाक है 2016-17 के इसाब से देखें तो 1063 पसू चिक्द साला है 1585 पसू जाला है 38 पसू चिक्द साला है एकाईया है 22 जिलाशतरिय रोब अनुसंदान साला है आपको बता दें क्रिसी बी संग्राल है बदबदा बोपाल IESO Certificate 2008 मानक भीरू के इसाब से इसे माननता फिराप्त है इसे यह 25 मार्च 2016 से 26 मार्च 2019 तक इमाननता पराप्त है Operation for second card जो 1980 में चला है इसके तरह चार दुगति संग बनाए गया थे गवालिया जावलपूर राय सेंग्राइपूर सागर्ण जो हमारा अमूल पदिती पर डेरी विकास किया गया था operation पर पसु धन है जो एक सो बतादें आपको की पसु धन 110 पसु पिती बाग किलूमीटर है सबसे जाना है टीकमुड रीवा में नियुनतम है अहसंगाबाद में सरवादिक पसु संक्या है सीधी में और नियुनतम है बुरानपूर में सहकारी डेरी विकास कायकरण 1975 में चला था आनंद पदिती पर भूमी विकास नेकरण में चला पसु धन सिक्षा महा विद्याला है जवलकूर महू में गोवन्स आयोग गोवन्स संरक्षन के लिए मद्धिस पहला इस्टेटर जिटने बनाया था एकी करण डेरी विकास पर योजना उननीस सो संतानवे में चली दुख दुथ पादन में बढ़ावा देने के ल करनाने के लिए कालोर संगोपन कायकरम यह चल दा था बच्चियों को गाय में पोसित करने के लिए चली अगले लेक्चर में एंपी स्पेसल के तिरवे पार्ट की बात करेंगे बन संपता एब हम बनने जी ठीक है इस लेक्चर को यहीं खत्म करते हुए